हेलो फ्रेंड्स वेलकम आज का हमारा टॉपिक है कि अगर हम अपने फॉन की बैटरी को ओवर चार्ज करते हैं तो क्या होगा अगर हम फॉन को रात को चार्ज लगा के सो जाते हैं तो सुबा तक बैटरी का क्या आल होगा या फिर हम phone को charge लगा के भूल जाते हैं तो क्या phone की battery blast हो जाएगी या phone में आग लग जाएगी तो इनी topic के उपर बात करने के लिए मैंने ये video बनाई है तो basically क्या है कि ये दोनों ही बाते ठीक है कि अगर आप phone को over charge करते हैं तो battery blast हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है देखो well इसके अंदर क्या है कि normally अगर आप माल लिज़ी Samsung का phone यूज करते हो तो Samsung के phone का जब charger खराब हो जाए तो हम नया charger लेने के बजाए किसी और brand का charger जो है वो यूज करना start कर देते है या फिर हम घर पे जो दूसरा charger पड़ा है या कोई सस्ता charger है हम वो यूज करना start कर देते है जो कि उस device के साथ बिलकूल भी compatible नहीं है आप मानो या ना मानो बट 90% केसिस में ऐसा देखा गया है कि अगर charger खराब हो जाता है तो हम कोई सस्ते वाला charger मार्केट से लेके या अधर ब्रैंड के charger से उसको यूज करना start कर देते हैं तो उसके साथ क्या होता है कि आपकी बैटरी की life कतम हो जाती है और बैटरी जो है वो फूलना start हो जाती है आपने देखा होगा जो बैटरी है वो बढ़ जाती है तो समझ जाना कि आपकी बैटरी जो है वो खराब हो चुकी है और ये कभी भी फट सकती है तो कहने की बात ये है कि अगर आप किसी और ब्रैंड का charger जो कि आपकी डिवाइस के साथ प्राब्लम आ सकती है अदर्वाइस आज कल ब्रैंड बहुत ही जादा फॉरवर्ड हो चुके है बहुत ही जादा टेकनोलोजी अपग्रेड हो चुकी है अमें जो भी फट मिलते हैं वो आटो कट के साथ ही आते हैं अगर आप कंपेटेबल चार्जर यूज करते हो तो चार्जिंग पूरा होने के बाद डिवाइस आटो कट कर देती है अगर आप दूसरा चार्जर या दूसरी बैटरी अपने फॉन में यूज कर रहे हो तो ये प्रावलम आपको देखने में मिल सकती है फ्रेंड्स जानकारी कैसी लगी ये बताने के लिए कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू